हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ayodhyarammandir के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है, कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जो है उनके बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दे और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले और नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले बात करते हैं ayodhyarammandir के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि आज 22 जनवरी 2024 को ayodhyarammandir की प्राण प्रतिष्ठा हुई। अब इसके बारे में हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्री राम जन्मभूमि अयोध्या की ऐतिहासिक नगरी में आयोजित युगांतरकारी भव्य राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारोह के शुभ अवसर की हार्दिक शुभकामनाएँ दी। ऐतिहासिक प्राण प्रतिष्ठा समारोह में देश के सभी प्रमुख आध्यात्मिक और धार्मिक संप्रदायों के प्रतिनिधि शामिल हुए। भव्य श्री राम जन्मभूमि मंदिर का निर्माण पारंपरिक नागर शैली में किया गया है। ये आपने याद रखना है, जो राम मंदिर, ayodhyarammandir जो है उसका जो निर्माण है वो नागरी शैली में किया गया है। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। और इसकी जो लंबाई है मंदिर की वो 380 फीट है और चौड़ाई 250 फीट है, ऊंचाई जो है वो 161 फीट है। और इस मंदिर में कुल तीन सौ बानवे स्तंभ और चौतालीस दरवाजे हैं। मंदिर के स्तंभों और दीवारों पर हिंदू देवी देवताओं और देवियों के चित्रण प्रदर्शित हैं। भूतल पर मुख्य गर्भगृह में भगवान श्री राम के बचपन के स्वरूप श्री राम लला की मूर्ति को रखा गया है। मंदिर का जो मुख्य प्रवेश द्वार है वह पूर्वी दिशा में स्थित है। मंदिर में कुल पाँच मंडप है। कितने मंडप है? पाँच मंडप है। नृत्य मंडप, रंग मंडप, सभा मंडप, प्रार्थना मंडप और कीर्तन मंडप। मंदिर में कुल कितने मंडप है? कुल पाँच मंडप हैं। मंदिर के पास एक प्राचीनतम ऐतिहासिक कुआँ है, सीताकूप है, जिसका नाम मंदिर परिसर के दक्षिणी दक्षिण पश्चिमी भाग में कुबेर टीला में भगवान शिव के प्राचीन मंदिर का जीर्णोद्धार किया गया है। साथ ही जटायु की एक मूर्ति भी स्थापित की गई है। मंदिर की नींव का निर्माण रोलर कॉम्पैक्ट कंक्रीट आरसीसी की 14 मीटर मोटी परत से किया गया है, जो इसे कृत्रिम चट्टान का रूप देता है। मंदिर में कहीं भी लोहे का प्रयोग नहीं किया गया है। उसके बाद मंदिर परिसर परिसर में एक सीवेज उपचार संयंत्र, जल उपचार संयंत्र, अग्नि सुरक्षा के लिए जलापूर्ति और एक स्वतंत्र बिजली स्टेशन है। अब बात करते हैं नागर शैली के बारे में। जैसा कि आपको पता है, राम मंदिर जो है वो अयोध्या का वे नागर शैली में बना है। नागर शैली के बारे में बात करते हैं। नागर शब्द जो है वो नगर से बना हुआ है। सर्वप्रथम नगर में नगर नगर में निर्माण होने के कारण इसे नागर शैली कहा जाता है। सबसे पहले इसका नगर में निर्माण होने के कारण इसे नागर शैली कहा जाता है। ये संरचनात्मक संरचनात्मक मंदिर स्थापत्य की एक शैली है जो हिमालय से लेकर विंध्य पर्वत तक के क्षेत्रों में प्रचलित थी। उत्तर भारतीय मंदिर शैली या नागर शैली में मंदिर एक वर्गाकार गर्भगृह और स्तंभों वाले मंडप से संयोजित होता है। इसकी के साथ इस शैली में बने मंदिरों के गर्भगृह के ऊपर एक रेखीय शिखर होता है। शिखर का सबसे महत्वपूर्ण भाग सबसे ऊपर लगा आमलक होता है, जो उत्तरी भारत के मंदिरों की मुख्य पहचान है। तो फ्रेंड्स, यहाँ से जो क्वेश्चन है वो आपसे पूछ सकते हैं कि अयोध्या का जो राम मंदिर है वे किस शैली में बना है? वे नागर शैली में बना है, ये आपने याद रखना है, नागर शैली में बना है। अयोध्या जो है वो किस राज्य में स्थित है? अयोध्या जो है वो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है, ये भी आपने याद रखना है। और अयोध्या जो है वो किस नदी के किनारे स्थित है? तो अयोध्या जो है वो सरयू नदी के किनारे स्थित है। किस नदी के किनारे स्थित है? सरयू नदी के किनारे स्थित है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दे और बेल आइकन प्रेस करना ना भूले और नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलती रहे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दे। तो thank you friends.